प्रेमचंद के गोदान के जो गोबर और धनियात है न अब वो उतने कमजोर नहीं है आईसा नहीं है कि उनको समझ नहीं आ रहा है कि उनके साथ क्या हो रहा है मानिये प्रधानमंत्री जी ने संबबता अभी अचानक बिहार बड़ी चिंता में आ गया है सबके मैं जानता हूँ वज़ा तो बिहार में संबोधित करते हुए कहा कि गुम राह कर रहे हैं कोई अरे साहब आपने तो राहें गुम कर दी तो गुम राह कोई क्या करेगा नमबर तीन आज इससे पहले कि मैं बिल पे बोलूँ मैं तमाम दलों से अपील करता हूँ और ये हिर्दा विदारा का पील है कि दलों के दाएरे से उपर बढ़िए क्योंकि किसानों ने विप जारी कर दिया है आपको ये तै करना है कि दल के इतिहास में रहिएगा या किसानों के दिल के इतिहास में रहिएगा ये आपको तै करना होगा मैं आपको कह रहा हूँ कि कॉंट्राक्ट फार्मिंग ये निर्बली करन का जरिया है, निर्बली करन का, किसान की समझ आकिर क्या है, मुझे तो लगता कई दफ़ा, मैं मौफी के साथ कहता हूँ, हमारे मंतरी महद है, संजीदा वेक्ती हैं, लेकिन क्या संकलपना किसानों की हॉलिवुट की फिल्मों से लेके आ रहे हैं क्या, हिं जो कंजम्शन से थोड़ा उपर, उसकी खरीद के लिए शार्क आएगा वहाँ, उसके उत्पाद के खरीद के लिए, मैं समझता हूँ, थोड़ा चिंतन, थोड़ी संजीदगी होनी चाहिए, मेजॉरिटी बहुत टेंडेंसी प्रोड्यूस करती है, इस तरह कि जो मैंने प कमीटी में आप से पहले का था, उसके कुछ सुझाओ थे, अब शांता कुमार जी तो विपक्ष के नहीं थे, आपकी पाटी के हैं, उनको सुन लेते, अच्छा, जमा खोरो बिचौलियों को खत्म करना चाहते हैं, तो आपके जो मैं बिल का दियन करता हूँ, तो आप रोह क्रॉप्स के इर्दगिर्द घूमता है, वैसे वैसे ही फसलों का क्या होगा, खाद की फसलों का क्या होगा, उस पर आपका नजरिया, मैं समझता हूँ, मैं जैसे बिहार को ले करके कह सकता हूँ, आपकी MSP निर्धारी थे मक्चे के लिए कुछ, सर 700 रुपे नीचे में ख किसान के बारे में, उसकी संपुनता में सोचिए, वो किसान आप से क्या चाह रहा है, और एक चीज मैं और भी कहना चाहूंगा, कि आपके तमाम बिल्स और एक्स में देख रहा हूँ बीते दिनों में, आप सहकारी संगवाद कहते हो रेडियो टेलिविजन पर, और अहंका करने से पहले माननी है, मैं आपके माध्यम से कहूं, ये भी कहना चाहता हूँ, आज भारत का किसान आपकी ओर देख रहा है, सदन की ओर देख रहा है, मैं बार बार दुह रहा हूँगा कि भारत का किसान, आज ही अप एक्षा कर रहा है, आप क्या करने जा रहे हैं, ऐसा न स्माकी के जिन्दगी में कोहराम मचा देती है ये तै करिए और उसके बाद आगे बढ़ी और आखरी टिपनी करने से पहले मैं यह कहना चाहूंगा लास्ट मिनिट प्रफद्थ प्रफसर जी लास्ट मिनिट सर मैं जानता हूं मैंने पहले भी कहा था कुस कुछी में ही कुछ सर एक एक चीज जो मैं अखरी टिपनी से पहले करना चाहूंगा कि जब आप मजहौले छोटी जोट के किसान को देखते हैं तो आपको आप कह रहे हैं कि हम डबल करेंगे इंकम सर कहां कबर में लिटा करके इंकम उसके उपर लगा दोगे वो बचेगा ही नहीं वो उसके खात हूं कि सिहता सदन अगर ये बिलपास करता है तो आप अभी चोरी लिख रहे हैं इंडियन फार्मिंग कम्यूटी की भारतिये क्रिसानों की लेकिन हाँ जो मैंने पहले कहा कि किसानों ने विप जारी कर दिया है सर ये कहानी हर्याना पंजाब तक नहीं रहेगी ये बिहार तक ये जाएगी क्योंकि ये नहीं हो सकता मैं तो मानता हूं भाजपा के भी हमारे मित्र वो भी एक बार सोचे क्या करने आप जा रहे हैं और आखरी सर इक्माल कह गया थे वह जैहिन बोलना दीजे ना जिस खेट से दहका को मैसर नहों रोजी उस खेट के हर खोशाए तूम को जला दो जैहिन जैकिसान